25 जुलाई को बुध का गोचर बनाएगा लक्ष्मी नारायण योग, चार राशि की चमकेगी किस्मत। बुध का सिंह राशि में गोचर 2023 25 जुलाई 2023 की सुबह चार बजकर छब्बीस मिनट पर बुध ग्रह का सूर्य की राशि सिंह राशि में गोचर होगा। इसी राशि में पहले से विराजमान ग्रह के साथ यह युति बनाकर लक्ष्मी नारायण योग बनाएगा। इसी राशि में विराजमान मंगल के साथ युति बनाकर भी यह शुभ फल देगा। इसे योग से चार राशियों की किस्मत चमक जाएगी। डॉट सिंह राशि में बुध का फल, सिंह राशि में बुध का फल। मिथुन राशि मिथुन राशि वालों के लिए बुध पहले और चौथे भाव के स्वामी है। बुध का सिंह राशि में गोचर आपके तीसरे भाव में होगा। नौकरी और करियर में आपको बेहतर अवसर प्राप्त होंगे। आपकी वेतन वृद्धि के साथ पदोन्नति हो सकती है। व्यापारी हैं तो उच्च धन लाभ अर्जित करने में सफल होंगे। अधिक धन संचय करने और अधिक बचत करने में सफल होंगे। सिंह राशि सिंह राशि वालों के लिए बुध दूसरे और ग्यारहवें भाव के स्वामी हैं। बुध का सिंह राशि में गोचर प्रथम भाव में होगा। करियर शानदार रहेगा और व्यापारी है तो लाभ कमाने में सफल होंगे। लंबी यात्रा के योग भी बनेंगे। तुला राशि तुला राशि वालों के लिए बुध नौवें और बारहवें भाव के स्वामी हैं। बुध का सिंह राशि में गोचर आपके ग्यारहवें भाव में होगा। इस भाव के कारण धन लाभ होगा और लंबी दूरी की यात्रा के योग भी बन रहे हैं। भाग्य का आपको भरपूर साथ मिलेगा। बुध ग्यारहवें भाव से आपके पांचवें भाव पर दृष्टि डाल रहे हैं, जिसके परिणामस्वरूप आप उच्च धन लाभ अर्जित करेंगे। धनु राशि धनु राशि वालों के लिए बुध सातवें और दसवें भाव के स्वामी हैं। बुध का सिंह राशि में गोचर आपके नौवें भाव में होगा। भाग्य के सहारे आप करियर और नौकरी में प्रगति करते जाएंगे। लंबी दूरी की यात्रा के योग भी बन रहे हैं। व्यापारी हैं तो अच्छा खासा लाभ कमाने में सफल होंगे। पारिवारिक स्थिति सुखद रहेगी।